इस question में आपको दिया हुआ है ABCD एक cyclic quadrilateral है जिसके diagonals E पे intersect करते हैं यह ABCD एक cyclic quadrilateral है इसके diagonals है AC और BD और intersect करते हैं यह point E पर हमें दिया हुआ है कि angle DBC यह वाला angle 70 degree है यह हमें given है फिर हमें दिया हुआ है angle BAC यह वाला angle यह angle 30 degree है और हमें find out करना है angle BCD क्या होगा यह पूरा angle BCD सबसे पहले तो हम देखते हैं कि यह 30 degree जो हमें given है BAC यह अगर एक cyclic quadrilateral है तो हम imagine कर सकते हैं कि यहां से इन चारो वर्टेसे से एक circle पास होता होगा क्योंकि यह cyclic quadrilateral है तो यह चारो वर्टेसे किसी circle पे लाई करते होंगे तो हम यह कह सकते हैं कि यह जो angle BAC है और angle BDC है दौनों same segment पर है same arc BC पे होंगे same segment पर है तो इसका मतलब जो angle BDC है वो भी 30 degree ही होगा ठीक है? angles in the same segment of a circle are equal इस theorem का use करके दौनों angles 30 degree होंगे चलिए यह 30 degree होगया अब हम देखते हैं triangle BDC triangle BDC में हमें यह दियावाए कि यह 70 degree है यह 30 degree हमने अभी अभी पता लगाया है तो अब तीसरा angle हो गया angle BCD angle sum properties हम कह सकते हैं कि इन तीनों angles का sum बन 80 degree होगा यह 70 है यह 30 दौनों का sum 100 बाकि बचा 80 इसका मतलब जो angle BCD है वो 80 degree होना चाहिए मैं फिर से बता दू कैसे बता लगाया दो स्टेप्स थे पहले हमें यह 30 दिया वा था कि दौनों 30 30 equal हुए ठीक है क्योंकि same segment पर angles है और फिर angle sum property लगा कि कि मैंने 80 degree find out किया solution देख सकते हैं उसके बाद अब हमें एक condition और दिवाई है कि अगर AB equal to BC हो जाए यह देखिए AB और BC हो जाए तब इस case में angle ECD क्या होगा AB is equal to BC हम figure में देखते हैं AB यह है यह side और BC यह side है हाला कि diagram में आपको equal नहीं दिखाई दे रही है लेकिन यह कहते हैं कि अगर equal हो जाए in case ठीक है अब देखिए इस triangle में अगर AB और BC दौनों equal हो जाए तो triangle ABC एक ISO स्लिस triangle बन जाएगा और दौनों equal sides के opposites angle है देखिए AB के opposite है यह वाला angle angle BC है यह उपर वाला angle यहां तक BC है इस AB के opposite angle और दूसरी equal side है BC इसके opposite angle है यह BAC इन दौनों angles equal है अब BAC तो हमें दिया हुआ कि 30 degree है तो यह भी 30 होगा यह वाला part angle BCD पूरा 80 degree है लेकिन angle BCA 30 degree है इसका मतलब यह remaining part हुआ 50 degree 80 minus 30 50 क्योंकि 30 plus 50 80 होता है ठीक है तो इस तरह से हमने ECD find out किया ECD is 50 degree आप solution चेक कर सकते हैं